अनमोल टीचर्स पर आज हम जानेंगे राजस्थान पंचायत चुनाओं में जो मत्दान दल के अधिकारी होते हैं APO 1st, APO 2nd, APO 3rd और APO 4th उनके मत्दान के दोरान क्या-क्या कार्य होते हैं मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी हमारा कोई नया वीडियो अप्लोड हो, तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो, तो साथियों शुरू करते हैं सबसे पहले हम जानते हैं, मत्दान अधिकारी पर्थम के क्या-क्या कारिय होते ही, पहला कारिय होता है, मत्दाता की बाई अंगली पर पहले शाई तो नहीं लगी है, यह देखना, सबसे पहले देखना होता है, कि उसके बाई हाथ अंगली है, उस पर शाई तो नहीं लगी दूसरा कारिये मत दाताओं की पहचान सुनिश्चित कर उनके नाम का जोर से उच्चारण करना ताकि अन्य मत दाता कर्मी यह एजेंट उनके नाम को सुन सकें तीसरा कारिये मत दाता से एसास के परची प्राप्त कर मार्कड मत दाता सोची में नाम खोजना अगला कारिये देखते हैं मत दाता पर्ची यानि कि जो सरपंच के लिए सफेद रंग की जारी होती है उसको जारी करना अगला कारिये मत दाता सोची में विविद निसान लगाना इन निसानों के बारे हम जानते हैं कि निसान कौन-कौन से होते हैं पहला निसान है अंडर लाइन का जो वोट देने वाले सभी मद्दाता हैं उनके नाम पर अंडर लाइन का निसान करना है अगला होता है राइट यानि टिक का निसान महिला जो मद्दाता है उनके यहां टिक का निसान इस प्रकार से करना है अगला है स्टार का चिन लगाते है Transgender मददाताओं के करमांग पर और अगला देखते हैं Double A का चिन Double A का चिन लगाते हैं अंधे अपाईज मददाता होते हैं जिनको PO की साहता लेनी होती है और जो अगला E का चिन है उसको लगाते हैं जितने भी मददाता EP card दिखाते हैं देख लेते हैं नोट क्या है एजेंट A PO First द्वारा मददाता की पहचान सुनिश्चित हो जाने पर चैलेंज नहीं कर सकता यानि कि एक बार अगर PO First से आगे मददाता चला जाता है उसकी पहचान सुनिश्चित हो जाती है तो उसके बाद में उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता है अब हम जानते हैं मतदान अधिकारी द्वित्त के क्या कारे होते हैं मतदाता पर्ची सरपंच के लिए सफेद रंग की देख कर रजिस्टर में प्रविष्टी कर लोटा देगा यानि कि जो पियो फस्ट जिस मतदाता पर्ची को जारी करता है उसको देख कर रजिस्टर में प्रविष्टी करके वापिस मतदाता को लोटानी है दुत्यकारे देखते हैं मतदाता रजिस्टर पारूप बारे मैं करम संख्या मतदाता करमांग कैसे वार्ड नंबर ओबलिक मतदात करमांग मतदात के पूर्ण हस्ताचर बाय अंगोठे का निशान जो भी हो इपिक के अतरिक्त जो अन्य दस्तावेज हैं उसके अंतिम चार अंक भी हमको उसमें लिखने हैं दर्ज करने हैं अगला देखते हैं, बाएं हाथ की तरजनी पर अमिट चाई लगाएगा नोट देख लेते हैं, नोट क्या दिया हूँ है चाई की सीशी की सीपात्र में मिट्टी में भर कर दबा कर उसको रखनी है आगे देखते हैं सायक मतदान अधिकारी 3 के क्या कारिय होते हैं पहला कारिय मतदाता पर्ची सरपंच के लिए जो सफेद रंकी होती है वो ले लेगा ये मतदाता पर्ची सुरक्षित रखी जाएगी और लिफापे में इसको सील भी किया जाएगा दूसरा कारिय देखते हैं अमिट शाई देखकर यूस कंट्रोल यूनिट सी यू से मत इसू करेगा तीसरा कारिय देखते हैं वाड पंच वाले मत पत्र देगा मत पत्र के अंतिम तीन अंक मार्ट मतदाता सूची में मतदाता के नाम के आगे दर्ज करेगा हम जानते हैं सहायक मदान अधिकारी 4 के क्या कारिय होते हैं पहला कारिय होता है पंच मत पेटी, इस्टाम पैड सफेद कागज यों एरो क्रास, मार्क सील का परभारी होगा दूसरा कार्य देखते हैं यह है अमिट स्याई का निरिक्षन कर पंच मत पत्र पर मत देने हितु अनुमती देगा तीसरा कार्य देखते हैं मत पत्र मत पेटी में डलवाना यानि कि यही मत पत्र को मत पेटी में डलवाएगा चोथा कारिय देखते हैं ध्यान रखना की मत दाता मत पत्र साथ ने ले जाए ये सबसे महत्पून कारिय है तो साथियों आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत सबस्क्राइब कीजिए अन्मोल टीचर्ज को एजुकेशन सम्मंदी वीडियो तुरंत पाने के लिए